नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज आप इस वीडियो में सुन पा रहे हैं Chhath पर्व की व्रत कथा। कार्तिक शुक्ल पक्ष की षष्ठी को Chhath पर्व मनाए जाने का प्रावधान है। यह चार दिवसीय पर्व बिहार में प्रमुख रूप से मनाया जाता है। मान्यता है कि अस्त होते हुए सूर्य को अर्घ देने की परंपरा से हर तरह की समस्या से आप निजात पा सकते हैं। पौराणिक मान्यता के अनुसार राजा प्रियव्रत और उनकी पत्नी मालिनी के कोई संतान नहीं थी। इस बात से राजा रानी बड़े दुखी रहते थे। एक दिन उन्होंने संतान प्राप्ति के लिए महर्षि कश्यप से पुत्रेष्टि यज्ञ करवाया। यज्ञ संपन्न होने के बाद महर्षि ने मालिनी को खीर दी। खीर का सेवन करने से मालिनी गर्भवती हो गई और नौ महीने बाद उसने पुत्र को जन्म दिया, लेकिन उसका पुत्र मृत जन्मा। इस बात का पता लगते ही राजा बहुत दुखी हुआ और निराशा की वजह से आत्महत्या करने का मन बना लिया। परंतु जैसे ही राजा ने आत्महत्या करने की कोशिश की, उनके सामने भगवान की मानसपुत्री देवसेना प्रकट हुई और उन्होंने कहा कि मैं षष्ठी देवी हूँ और मैं लोगों को पुत्र का सौभाग्य प्रदान करती हूँ। इसके अलावा जो सच्चे मन से मेरी पूजा करते हैं उनकी सभी मनोकामना पूर्ण होती है। यदि राजन तुम मेरी विधि विधान से पूजा करोगे तो मैं तुम्हें पुत्र रत्न प्राप्त करूंगी। देवी के कहे अनुसार राजा प्रियव्रत ने कार्तिक शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि के दिन देवी षष्ठी की पूरे विधि पूर्वक पूजा की। इस पूजा के फलस्वरूप रानी मालिनी गर्भवती हुई और उन्होंने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। तभी से Chhath का पावन पर्व मनाया जाने लगा। एक और दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार महाभारत काल में जब जुए में पांडव अपना सारा राजपाट जुए में हार गए थे, तब द्रौपदी ने Chhath व्रत रखा था। द्रौपदी के व्रत से प्रसन्न होकर षष्ठी देवी ने पांडवों को उनका राजपाट वापस दिला दिया था। इसी तरह Chhath का व्रत करने से लोगों के घरों में सुख, समृद्धि और खुशहाली बनी रहती है। वही पौराणिक लोक कथा के मुताबिक महाभारत काल में सूर्यपुत्र कर्ण ने सबसे पहले सूर्य देव की पूजा की थी और कहा जाता है कि घंटों पानी में खड़े होकर दानवीर कर्ण सूर्य को अर्घ देता था। सूर्यदेव की कृपा से कर्ण एक महान योद्धा बना। आज भी Chhath में अर्घदान की यही पद्धति प्रचलित है। बोलिए छठी मैया की जय।